हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका एक बार फिर से हमारे YouTube channel Rajnesh medical lecture में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे एक ऐसे ड्राई फ्रूट्स के बारे में जिसको अगर आप रेगुलर यूज़ करेंगे तो आपके लिए अमृत साबित हो सकता है। दोस्तों, आज हम बात करेंगे अखरोट के बारे में, जिसको हम walnuts भी बोलते हैं। दोस्तों, बस आप अगर रोज़ाना दो अखरोट का भी सेवन करते हैं तो आपके शरीर के अंदर दस ऐसे बड़े फायदे देखने को मिलेंगे जो कि आप देखकर चौंक जाएंगे। दोस्तों, पिचानवे परसेंट लोग अखरोट खाते हैं लेकिन उनके फ़ायदों के बारे में नहीं जानते हैं। तो आज की इस वीडियो में हम akhrot ke fayde के बारे में जानेंगे। तो फ्रेंड्स, वीडियो को आप पूरा लास्ट तक जरूर देखें। वीडियो थोड़ा सा लंबा हो सकता है लेकिन आपको जानकारी पूरी मिलेगी। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम आपको अखरोट के बारे में पूरी जानकारी देंगे कि इसमें कौन-कौन से पोषक तत्व होते हैं तथा इसको कैसे लेना होता है, इसकी डोज क्या होनी चाहिए और इसको किन-किन इंडिकेशन में लिया जा सकता है। चलिए सबसे पहले हम बात करते हैं akhrot khane ke fayde के बारे में। तो फ्रेंड्स, ये आप देख सकते हैं, इसके अंदर अगर हम पोषक तत्व की बात करें तो इसमें जो इंग्रेडिएंट दिए गए हैं वो विटामिन ई है, मेलाटोनिन है, पॉलीफिनॉल्स है, जिंक है, मैग्नीशियम है, vitamin C, vitamin B, calcium, L arginine, omega three fatty acid जैसे एंटीऑक्सीडेंट भरपूर मात्रा में दिए गए हैं। तो फ्रेंड्स, अब हम बात करते हैं इसके मेन टॉपिक पर कि ये जो अखरोट है इसको हम किस किस इंडिकेशन में खा सकते हैं या हमें ये किस किस इंडिकेशन में फ़ायदा करता है अगर इसको हम खाते हैं। तो फ्रेंड्स, चलिए सबसे पहला फ़ायदा जो कि है आपका ब्रेन मेमोरी, यानी कि जो आपकी दिमाग होता है उसको ये बहुत ज़्यादा शार्प करती है, तेज़ करता है। इसके अलावा आपका जो ब्रेन है वो याददाश्त जो इसको कमज़ोर हो गई है उसको बढ़ाने का काम करता है। तो ब्रेन से संबंधित जो भी समस्या होती है उसमें ये बहुत अच्छा काम करता है। Then दोस्तों, दूसरा इसका काम है पावरफुल एंटीऑक्सीडेंट। जैसा कि हमने इसको बताया कि इसमें ओमेगा थ्री फैटी एसिड दिए गए हैं और इसमें बहुत सारे एंटीऑक्सीडेंट हैं जो कि भरपूर मात्रा में, तो ये आपके बॉडी में जो फ्री रेडिकल्स बनते हैं, जो विषाक्त पदार्थ होते हैं, जिससे जो सेल्स होते हैं वो डैमेज होने लगते हैं, तो ये उन सेल्स को डैमेज होने से रोकता है, जिससे आपके चेहरे पर जो झुर्रियाँ पड़ जाती हैं, जो एंटी एजिंग की प्रॉब्लम होती है वो ख़त्म होती है। इसके अलावा जो आपकी उम्र है वो थोड़ी सी थम सी जाती है और आपका जो स्किन है उस पर ग्लो आता है। इसके अलावा तीसरा इंडिकेशन है जो कि है सेक्सुअल स्टेमिना को इंक्रीज करता है। ये पुरुषों में जो सेक्सुअल एक्टिविटी के दौरान जो वीकनेस रहती है या बेड पर कमज़ोर पड़ जाते हैं, उसके लिए जो स्टेमिना है, परफॉर्मेंस, उसको बढ़ाने का काम करता है। Then दोस्तों, इसके अंदर जिंक और मैग्नीशियम भरपूर मात्रा में पाया जाता है walnuts के अंदर। तो जो पुरुष जिनके शुक्राणुओं में कमी आ गई है, जिनको लो स्पर्म काउंट की समस्या है, तो ऐसी कंडीशन में अगर ये अखरोट का सेवन करते हैं तो उनके जो स्पर्म काउंट की क्वांटिटी है और क्वालिटी है वो दोनों ही बेहतर होती हैं। फ्रेंड्स, चलिए फोर्थ बेनिफिट्स की अगर हम बात करें तो हार्ट हेल्थ के लिए। दोस्तों ये हार्ट के लिए बहुत अच्छा आ, माना जाता है ड्राई फ्रूट्स। ये आपके ब्रेन स्ट्रोक के खतरे को कम करता है, ये आपके ब्लड जो क्लॉट्स बन जाते हैं उनको कम करता है। इसके अलावा जो आपकी आर्टरीज होती हैं, जो आपकी धमनियाँ होती हैं जिनमें ब्लड फ्लो हो रहा होता है, उनमें ये इन्फ्लामेशन को कम करता है। उसके अलावा आपका जो एच डी एल कोलेस्ट्रॉल है, जो गुड कोलेस्ट्रॉल है, उसको बढ़ाने का काम करता है तथा जो बैड कोलेस्ट्रॉल है जिसको हम बोलते हैं एल डी एल, उसको ये कम करता है और आपका जो ट्राइग्लिसराइड है उसको भी कम करता है। तो ये आपके जो हार्ट की डिजीज़ होती हैं उनको सुधारने का काम करता है। इसके अलावा इसके अंदर छठा बेनिफिट है जो कि है एंटी कैंसर प्रॉपर्टीज़। ये जब हम महिलाओं की बात करें तो उनको ब्रेस्ट कैंसर का जो खतरा होता है उसको ये कम करता है। इसके अलावा पुरुषों में एक प्रोस्टेट कैंसर होता है, ये उसमें काम करता है। तो इन दोनों कंडीशन में भी ये जो अखरोट है बहुत अच्छा काम करता है। उसके अलावा दोस्तों सातवां इंडिकेशन जो कि है डिक्रीज ब्लड प्रेशर। इसके अंदर पोटेशियम भी काफ़ी अच्छी मात्रा में होता है। तो जिन व्यक्तियों को ब्लड प्रेशर की समस्या है, जिनका बीपी बहुत जल्दी हाई हो जाता है, तो अगर इस अखरोट का सेवन रेगुलर करते हैं तो उनके ब्लड प्रेशर में नॉर्मल की स्थिति हो जाती है। और फ्रेंड्स आगे हम बढ़ते हैं, वीडियो में बात करते हैं आठवें बेनिफिट्स की। तो ये आप देख सकते हैं दोस्तों, डिक्रीज ब्लड शुगर लेवल, ये आपकी इंसुलिन को बढ़ाने का काम करता है। जो व्यक्ति डायबिटिक हैं ये ऐसी कंडीशन में उनके द्वारा भी यूज किया जा सकता है। Then दोस्तों ये जो walnuts है, जो अखरोट है, इसके अंदर एंटी इन्फ्लामेटरी प्रॉपर्टीज़ भी होती हैं। एंटी इन्फ्लामेटरी प्रॉपर्टीज़ होने का फ़ायदा ये होता है कि आपके जो गाउट यानी कि जो गठिया की प्रॉब्लम है, या आपको अस्थमा है, या आपको कहीं भी पूरे शरीर में इंटरनली इन्फ्लामेशन हो रही है, सूजन हो रही है, आपके जॉइंट्स में पेन हो रहा है, तो ऐसी कंडीशन में ये आपके अंदर जो इन्फ्लामेशन को ख़त्म करके आपकी गठिया में, आपके अस्थमा में, आपको जो सूजन है या आपके जॉइंट्स पेन में, वहाँ भी आराम पहुँचाने का काम करता है। फ्रेंड्स दसवें और लास्ट बेनिफिट की बात करें तो वो है बोन हेल्थ। बोन हेल्थ, इसके अंदर कैल्शियम भी होता है, तो ये आपकी जो ऑस्टियोपोरोसिस का समस्या होती है जिसमें हड्डियों में डेंसिटी हो जाती है, जो हड्डियां भुरभुरी हो जाती हैं, खोखली हो जाती हैं, तो ऐसी कंडीशन में भी अगर कोई व्यक्ति अखरोट का सेवन करता है तो ये उसमें भी राहत देने का काम करता है। तो फ्रेंड्स ये आपको 10 बेनिफिट्स हैं जो कि एक सिर्फ walnuts खाने से मिल सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स अब हम बात करते हैं इसकी डोजेस के बारे में कि ये जो walnuts है इसको कैसे लेना होता है जिससे आपको मैक्सिमम बेनिफिट्स मिल सकें। फ्रेंड्स इसको वैसे तो आप कभी भी किसी भी समय ले सकते हैं, एक ड्राई फ्रूट्स है तो आप इसको सुबह, दोपहर, शाम जब मर्जी करे तब ले सकते हैं। लेकिन अगर आप इसका नियमित तौर पर सेवन करना चाहते हैं तरीके से, तो आपको ये सुबह खाली पेट खाना चाहिए। फ्रेंड्स, ये कितना खाना चाहिए तो ये आपके ऊपर निर्भर करता है। ये दो से छः अखरोट आप खा सकते हैं। जो व्यक्ति जिम वगैरह करते हैं, बहुत ज़्यादा वर्कआउट करते हैं, तो वो छः अखरोट खा सकते हैं। उसके अलावा जो थोड़ा बहुत बाहर अपना काम करते हैं वो चार अखरोट खा सकते हैं। इसके अलावा जो व्यक्ति वर्क फ्रॉम होम यानी कि घर पर ही ज़्यादा रहते हैं और उनको ज़्यादा फिजिकल वर्क नहीं होता है, तो ऐसी कंडीशन में वो सिर्फ दो अखरोट खा सकते हैं। तो ये आपके ऊपर डिसाइड रहेगा कि आपको दो खाने हैं, चार खाने हैं या छः खाने हैं। तो फ्रेंड्स, आपको क्या करना है कि जब भी आप इसको सुबह खाते हैं तो रात को इसको पानी में भिगो कर रख देना है। दो अखरोट खा रहे हैं तो दो रख दें, चार खा रहे हैं तो चार रख दें। तो इनको भिगो कर रख देना है और सुबह उनको चबा चबा कर खाना है। और ऊपर से अगर आप चाहते हैं तो इसको दूध भी पी सकते हैं, जिससे आपको मैक्सिमम बेनिफिट्स मिलेंगे, आपको ज़्यादा फायदा होगा। तो ये अखरोट को खाने का सही तरीका होता है। फ्रेंड्स, आई होप आपको ये जो अखरोट है इसके फ़ायदों के बारे में पूरी जानकारी मिली होगी और वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। दोस्तों, वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को हमारे सब्सक्राइब करें। मिलते हैं एक और ऐसी हेल्पफुल वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।